हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एसएससी बी में। जैसे कि आप सभी को पता है, SSC GD का जो एग्जाम है वो अभी चल रहा है और उस एग्जाम में जितने भी आपके जीए के क्वेश्चन आ रहे हैं वो सभी के सभी मैं आपके लिए प्रतिदिन लेके आ रहा हूँ। तो यहाँ पे हम देखेंगे सबसे पहला क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन है, भारत जोड़ो यात्रा में प्रियंका गांधी पहली बार कहाँ शामिल हुई थी? देखिए, पहली बात तो ये चला रहा है इंडियन नेशनल कांग्रेस यानी कि आईएनसी। आईएनसी की स्टैब्लिशमेंट टूटती है 1885 में। कौन करते हैं? तो ये करते हैं ए ओ ह्यूम। ये आप इन चीजों को ध्यान देना, यहाँ पे ये एग्जाम में आती है। और ये जो भारत जोड़ो यात्रा है, देखिए ये कर रहे हैं राहुल गांधी। क्या राहुल गांधी वर्तमान में कांग्रेस के चीफ हैं? तो नहीं, वर्तमान में कांग्रेस के जो चीफ हैं वो है मल्लिकार्जुन खड़गे। ओके, और इन्होंने किसको हराया था अभी चुनाव में, प्रेसिडेंट बनने के लिए चुनाव में किसको हराया था? तो ये हराया था शशि थरूर को। ये आप यहाँ पे ध्यान रखेंगे। ओके, शशि थरूर है। तो प्रियंका गांधी इन पे कब शामिल हुई थी यहाँ पे, तो ये ध्यान रखेंगे आप, तो ये मध्य प्रदेश में शामिल हुई थी। मध्य प्रदेश में राहुल गांधी से ये शामिल हुई थी। अंतिम पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल क्या था? देखिए, पहली जो पंचवर्षीय योजना थी वो थी 1951 से 1956 के बीच में। अगर यहाँ पे कभी आपसे ये बोला जाए कि ये जो पंचवर्षीय योजना है ये किस मॉडल पर बेस्ड थी, तो यहाँ पे आप लोगों ने ध्यान देना है, that is Harrod Domar model. Harrod Domar model. अब ये जो आपका ये जो पीडीएफ है ना, ये पीडीएफ मैं आप लोगों को दे दूंगा हमारी एसएससी बी टेलीग्राम ग्रुप में, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप ज्वाइन करोगे तो वहां पे मैं करंट अफेयर्स जी से रिलेटेड बहुत चीजें डालता हूँ, क्वेश्चंस भी मिलते हैं आपको वहाँ पे, क्विज भी मिलता है आपको वहाँ पे, तो आप उन चीजों को देख सकते हो, चेक कर सकते हो। तो हैराड डोमर मॉडल था। दूसरी पंचवर्षीय योजना कब आती है? 1956 से 1961 के बीच में। अब कई बार ये भी बोलते हैं कि ये जो दूसरी पंचवर्षीय योजना ये किस पर बेस्ड थी, तो ये बेस्ड थी जवाहरलाल नेहरू और, और पीसी महालनोबिस स्ट्रेटेजी पे। महालनोबिस यानी कि प्रशांता चंद्र महालनोबिस। देखिए, अंतिम पंचवर्षीय योजना थी 12वीं पंचवर्षीय योजना, और ये जो पंचवर्षीय योजना थी इसका कार्यकाल कितना था? यह था 2012 से 2017 के बीच में। ये आप यहाँ पे ध्यान देना, 12वीं पंचवर्षीय योजना, 12वीं पंचवर्षीय योजना के बाद भारत में पंचवर्षीय योजनाओं का कार्यकाल खत्म कर दिया गया। अब यहाँ पे नीति आयोग आता है और नीति आयोग क्या करता है, यहाँ पे तीन स्ट्रेटेजीज पे काम करता है, 3, 5 और 7 वर्ष का यहाँ पे क्या बनाया जाता है, मॉडल बनाया जाता है। ठीक है, चलिए मैं इसको मिटा देता हूँ, उसके बाद आप लोग देख लेना यहाँ पे। अगर आप लोग को पीडीएफ इसकी चाहिए तो आपको SSC Telegram channel में आना पड़ेगा, वहां पे आपको चीजें मिल जाएंगी। चलिए आपातकाल की घोषणा कौन करता है? तो आपातकाल की घोषणा भारत के राष्ट्रपति करते हैं। कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत करते हैं? तो यह है आर्टिकल 352, 352 के अंतर्गत करते हैं यहाँ पे इमरजेंसी की डिक्लेरेशन। दूसरा है यहाँ पे आर्टिकल 356, ये होता है स्टेट इमरजेंसी जिसे हम बोलते हैं प्रेसिडेंट का रोल। और तीसरा आता है यहाँ पे आर्टिकल 360 जिसे हम बोलते हैं वित्तीय आपातकाल, जिसे हम बोलते हैं फाइनेंशियल इमरजेंसी। भारत में अभी तक एक बार भी लागू नहीं हुई है, ये एग्जाम में आता है। सबसे छोटा वेद कौन सा है? भारत में चार वेद हैं, ठीक है। सबसे पुराना ऋग्वेद, फिर दूसरा है सामवेद, फिर तीसरा है यजुर्वेद, फिर चौथा है अथर्ववेद। अभी जो सामवेद है ना, ये सबसे छोटा भी है और ये भारतीय संगीत का, ये भारतीय संगीत का बेस भी है। यानी कि जो हमारी धुन है ना, धुन होती है ना, सात धुन होती है, सरे गामा पाधा नीसा, वो यहीं से उत्सर्जित हुई है, यहीं से निकली है। ऋग्वेद में मंत्रोच्चारण का कार्य बताया गया है, अथर्ववेद में आयुर्वेद और जादू टोना से रिलेटेड बात करी गई है, यजुर्वेद में यज्ञ कैसे करेंगे उससे रिलेटेड बात करी गई है। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो ऋग्वेद है, ठीक है, दुनिया का सबसे पुराना वेद है। अर्जुन पुरस्कार कब से शुरू हुए थे? तो अर्जुन पुरस्कार 1961 से शुरू हुए थे। और ये किसको मिलते हैं? ये खेल जगत में उन व्यक्तियों को मिलते हैं, ये खेल जगत में उन व्यक्तियों को मिलते हैं जिन्होंने यहाँ पे एक्स, एक तरीके से आप ये बोल सकते हैं एक्सीलेंट वर्क किया हो, अच्छा कार्य किया हो, सबसे अच्छा प्रदर्शन किया हो, ये उनको मिलता है, ठीक है। तो ये आप यहाँ पे ध्यान देना। सुप्रीम कोर्ट संविधान के किस भाग में है? सुप्रीम कोर्ट संविधान के किस भाग में आपको मिलता है? तो ये आपका आएगा भाग पांच, ठीक है, भाग पांच। आपको पता है संविधान के 25 भाग है, कई बुक्स में आपको 24 भी लिखा हुआ मिलेगा क्योंकि वो एक जो भाग है वो उस एक भाग का पार्ट है। तो भाग पांच जो कि है हमारा, उसमें आपको मिलेगा अनुच्छेद 124, आर्टिकल 124, जो आपसे बात करेगा भारत का एक सर्वोच्च न्यायालय होगा। दूसरा है राज्य कार्यपालिका का प्रमुख कौन होता है? राज्य कार्यपालिका की बात कर रहा हूं मैं, या स्टेट गवर्नमेंट की बात कर रहा हूं, स्टेट एग्जीक्यूटिव की बात कर रहा हूं। तो ये होगा यहाँ पे राज्यपाल। राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है, पांच वर्षों के लिए, लेकिन इससे पहले भी इसका कार्यकाल खत्म किया जा सकता है। 2011 जनगणना के अनुसार किस केंद्र शासित प्रदेश जनसंख्या सर्वाधिक है? तो किस केंद्र शासित प्रदेश की जनसंख्या सर्वाधिक है? तो ये आप सभी को पता है, तो ये दिल्ली है। ओके, तो ये आप यहाँ पे ध्यान देना, Delhi is the right answer. विदेशी मुद्रा का संग्रह किसके पास होता है? तो विदेशी मुद्रा जिसे हम बोलते हैं फॉरेक्स रिजर्व, फॉरेक्स रिजर्व बोलते हैं ना हम इसको, तो ये लेता है आरबीआई। आरबीआई की स्टैब्लिशमेंट कब हुई थी? 1935 में हुई थी। आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो ये हुआ था 1949 में। ओके, और आरबीआई के पहले गवर्नर अगर आपसे पूछा जाए, राज्यपाल पूछा जाए, तो यहाँ पे आएगा ऑसबोर्न स्मिथ। अगर यहाँ पे पूछा जाए, क्योंकि ये तो ब्रिटिशर थे, यहाँ पे अगर आपसे भारतीय पूछा जाए तो वो होंगे आपके सी डी देशमुख। ओके, वर्तमान में कौन है इसके चेयरमैन, ये आप लोग मुझे कमेंट में बताइएगा। ओके, चलिए अगला देख लेते हैं हम यहाँ पे।
मधुबनी पेंटिंग किस राज्य से संबंधित है? तो ये जो मधुबनी पेंटिंग है किस राज्य से संबंधित मिलेगी आपको मधुबनी पेंटिंग? तो मधुबनी पेंटिंग आपको मिलेगी बिहार राज्य। ये पेंटिंग है, ठीक है, ये आर्ट है, ये कल्चर है, ये आपने यहाँ पे ध्यान देना, आर्ट एंड कल्चर में ये आता है। दूसरा है वायुमंडल की पहली परत कौन सी होती है? वायुमंडल में चार परत होती है। मैं आपको यहाँ पे ऐसे सिखाता हूँ, टी एस एम आई ई, ये आई जो ई होती है ना, ये एक्सो बाह्य मंडल होता है, इसलिए हम इसको गिनते नहीं है, लेकिन आप इसको पांच परत भी कह सकते हो। कई बुक्स में आपको पांच परत लिखा हुआ मिल जाएगा। दैट इज ट्रोपोस्फीयर हम बोलते हैं क्षोभ मंडल, स्ट्रेटोस्फीयर जिसको हम बोलते हैं आयतन मंडल, मीसोस्फीयर मध्य मंडल, आयनोस्फीयर जिसे बोलते हैं आयनोस्फीयर, और ये जो आयनो आयन मंडल और एक्सोस्फीयर को बोलते हैं बाह्य मंडल, ठीक है। तो ये ट्रोपोस्फोर जिस ट्रोपोस्फीयर को हम बोलते हैं क्षोभ मंडल, जिसमें इंसान रहता है, सबसे निचली परत होती है। मेघालय के किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है? तो देखिए चेरापूंजी ये मेघालय में है, यहाँ पर सबसे ज्यादा बारिश होती है। मौसिनराम, मासिनराम, मासिनराम, ये मासिनराम जो है यहाँ पे सर्वाधिक वर्षा होती है और यही इसका जिला है मेघालय का। मेघालय की जो राजधानी है वो है शिलांग, ठीक है। कॉनराड सांगमा अभी इसके वर्तमान में चीफ मिनिस्टर हैं। संविधान के भाग छह में राज्य के, के लिए कितने अनुच्छेद वर्णित हैं? देखिए संविधान का भाग छह, भाग जो पांच है वो है संघ के लिए, भाग छह जो है वो राज्य के लिए। तो ये कहाँ से कहाँ तक मिलेगा आपको? ये मिलेगा आपको आर्टिकल एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस तक। तो ये आर्टिकल आपके राज्य के लिए है। राज्य में राज, एक तरीके से राज्यपाल होगा और चीफ मिनिस्टर होगा, ठीक है, महाधिवक्ता होगा। तो इस, इन सब का वर्णन आपको भाग छह में मिलेगा। इसको हम भाग छह को हम राज्यों का संविधान भी कहते हैं। पंजाब के मुख्यमंत्री कौन है? तो ये है भगवंत मान। ये जो भगवंत मान है ना, ये भगवंत मान है आम आदमी पार्टी के। आम आदमी पार्टी के एक तरीके से अध्यक्ष कौन है? तो वह है अरविंद केजरीवाल। मोठ मस्जिद, मोठ मस्जिद दिल्ली का निर्माण किसने किया था? तो ये किया था मियां वजीर ने, ठीक है। तो ये किया था मियां वजीर ने। Okay, ammonium chloride, ammonium chloride का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो ये होता है N H four C L, N H four C L होता है इसका रासायनिक सूत्र। इसको हम बोलते हैं नौसादर, हिंदी में हम बोलते हैं नौसादर। ओके, मोहिनीअट्टम, जो मोहिनीअट्टम नृत्य शैली है, ठीक है, उसमें किस आ, की पूजा की जाती है, किस भगवान के लिए होता है वो? तो होता है विष्णु भगवान के लिए। वर्तमान में संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? अनुसूचियां अगर हम यहाँ पे बात करें, शेड्यूल्स कितने हैं, तो बारह हैं टोटल, ठीक है। सबसे पहला जब संविधान लागू हुआ था तो उसमें आठ ही अनुसूचियां थी। फिर उन्नीस सौ इक्यावन में पहली जोड़ी गई जो कि नौवीं अनुसूची थी। अभी वर्तमान में बारह अनुसूचियां हैं। ओके, भारतीय संविधान में वर्तमान समय में कितने अनुच्छेद है? टोटल आर्टिकल आपको 395 फिक्स्ड मिलेंगे, बाकी जो आर्टिकल्स हैं वो रिपील्ड यानी कि वो हटा दिए गए हैं। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री जिन्होंने 2022 में इस्तीफा दिया, तो 2022 में जब उन्होंने इस्तीफा दिया तो वहां पे आपने देखा होगा एक व्यक्ति जिसका नाम बहुत चला था, दैट इज एकनाथ शिंदे.
एकनाथ शिंदे। और ये जो एकनाथ शिंदे थे, ये एकनाथ शिंदे जो थे ये थे शिवसेना से। ओके, फिर इन्होंने भाजपा का समर्थन लिया। भाजपा का समर्थन लेने के बाद उप मुख्यमंत्री बनाया जाता है देवेंद्र फडणवीस, और ये दोनों अभी वर्तमान में महाराष्ट्र सरकार को चला रहे हैं। ओके, भग, भगत सिंह कोश्यारी वर्तमान में महाराष्ट्र राज्य के राज्यपाल भी हैं। इनाम गांव का संबंध भारत भारत के किस राज्य से है? इनाम गांव, इनाम गांव बहुत इंपॉर्टेंट है। इनाम गांव से रिलेटेड कई बार क्वेश्चन आपने देखा होगा, तो ये आपको मिलेगा महाराष्ट्र में। ओके, केनिया की राजधानी क्या है? तो केनिया की राजधानी है नैरोबी। ओके, तो केनिया की राजधानी है नैरोबी। अगला देखेंगे आप, लामू लोक नृत्य किस राज्य का है? लामू, लामू की यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं, तो आपको जो लामू लोक नृत्य मिलेगा वो मिलेगा अरुणाचल प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में। और ये जो अरुणाचल प्रदेश है इसकी राजधानी क्या है? तो यह है ईटानगर। ईटानगर राज्यों में सबसे कम आपको जनघनत्व आपको अरुणाचल प्रदेश में ही मिलेगा। DRDO defence research and development organisation, okay, तो ये 1958 में इसकी स्टैब्लिशमेंट होती है। तो ये डीआरडीओ के चेयरमैन कौन है? तो ये है जी सतीश रेड्डी, जी सतीश रेड्डी। मौलिक कर्तव्य किस देश से लिए गए हैं? तो मौलिक कर्तव्य आपने बताने हैं किस देश से लिए गए हैं, तो रूस से लिए थे हमने। और जब हमने लिए थे 1970, कब किए थे? 1978 के आसपास। तो ये जो हमने लिए थे ना मौलिक कर्तव्य 1976 के आसपास, तो यहाँ पे आप देखोगे उस टाइम पे यूएसएसआर था, रूस नहीं था। रूस तो 1992 में बनता है। तो हमने वर्तमान जब उस टाइम में लिए थे तो वो 10 लिए थे, वर्तमान में हमारे जो मौलिक कर्तव्य हैं वो है 11। मौलिक कर्तव्य से रिलेटेड जो हमारा भाग है वो है भाग फोर ए, और आर्टिकल कौन सा है? आर्टिकल है फिफ्टी वन ए। ये दोनों एग्जाम में आता है। क्रिकेट के पिच की लंबाई कितनी होती है? तो क्रिकेट के पिच की लंबाई आपको 22 गज देखने को मिलेगी, 22 गज यानी कि 22 यार्ड्स। लूडो का संबंध पासा है, यानी कि लूडो में आप पासा देखोगे उसी प्रकार से क्रिकेट का संबंध किससे होगा? तो वो होगा बल्ले से, क्योंकि क्योंकि लूडो को हम पासे से खेलते हैं तो क्रिकेट को हम बल्ले से खेलते हैं। पहली पंचवर्षीय योजना आधारित थी, तो ये मैं आपको बता चुका हूँ। जैसे हम बोलते हैं पहली जो हमारी पंचवर्षीय योजना थी, एक तो याद रखना आप कृषि पर आधारित थी, और कौन सी स्ट्रेटेजी पे थी? तो ये थी हराड डोमर मॉडल, और इसका कार्यकाल उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन के बीच में था। द्वितीय हरित क्रांति, पहली हरित क्रांति 1965 के आसपास होती है। द्वितीय पहली बता चुका हूं मैं हरित क्रांति जो कि हुई थी आपकी कब? 1965 में। और जो द्वितीय हरित क्रांति होती है वो होती है हमारी 1983 से 84 के बीच में। छत पर जल संरक्षण कौन सा राज्य ने शुरू किया था? ये एक स्कीम है जो कि शुरू करी गई थी तमिलनाडु के द्वारा। 2022 में योगा दिवस की थीम क्या थी? 2022 में, ठीक है, 2022 में आपको बताना है कि इसकी थीम क्या थी, तो ये थी मानवता के लिए योग, मानवता यानी कि योगा फॉर ह्यूमैनिटी, मानवता के लिए योग।
ओके, गंगोत्री गंगा नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? जो गंगोत्री है ये गंगा नदी का उद्गम स्थल है, ठीक है। तो ये गंगोत्री है, गौमुख जिसे हम बोलते हैं, ये उत्तराखंड में है। उत्तराखंड के आपको किस जिले में मिलेगा? तो ये उत्तराखंड के आपको कहाँ मिलेगा गंगोत्री? ये मिलेगा आपको उत्तरकाशी, उत्तरकाशी जिले में मिलेगा। अमेरिका की मुद्रा क्या है? तो ये है डॉलर, ये बहुत सिंपल है। लोकपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो लोकपाल की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति करते हैं। भारत के पहले लोकपाल कौन थे? तो पिनाकी चंद्र घोष। ओके, यहाँ पे मैं लिखता हूँ वंदे मातरम राष्ट्रीय गीत किसने लिखा था? तो वंदे मातरम राष्ट्रीय गीत लिखा है बंकिम चंद्र चटर्जी, चट्टोपाध्याय भी कहते हैं इनको। 2022 में हिमाचल प्रदेश में विधानसभा चुनाव किसने जीता? तो आपको पता है हिमाचल प्रदेश में एक बार जब से अभी तक हम लोग देखेंगे जब से उसका गठन हुआ है तो एक बार भाजपा, एक बार आपको कांग्रेस देखने को मिलेगी। तो इस बार भी वैसा ही हुआ, पिछले बार भाजपा थी तो इस बार आपको कौन मिलेंगे? यहाँ पे कांग्रेस मिलेगी। और किसने जीता है? कांग्रेस ने। तो सुखविंदर सिंह सुक्खू, सुक्खू अभी क्या बने वहां पे? उसके चीफ मिनिस्टर बने हिमाचल प्रदेश के। राजधानी क्या है? शिमला है। ओके, दो राजधानी शिमला और मनाली। तृतीय पंचवर्षीय योजना का कार्यकाल बताना है, ठीक है। एक और दो मैं आपको बता चुका हूँ। तृतीय का कितना है? 1961 से 1966, पांच वर्ष की होती है। मेगस्थनीज किसके दरबार में आया था? तो मेगस्थनीज को भेजा था किसने था? सेल्यूकस निकेटर ने भेजा था, ठीक है। ग्रीक राजा था, सिकंदर के बाद बना था। तो मेगस्थनीज ने भेजा था, मेगस्थनीज को भेजा था सेल्यूकस निकेटर ने, किसके दरबार में? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। और इसने बुक भी लिखी है, इसको हम बोलते हैं इंडिका, जो कि आधारित है चंद्रगुप्त मौर्य के शासन पर। राधा रेड्डी किस नृत्य से संबंधित है? तो यहाँ पे आप देखोगे अगर राधा रेड्डी का जो संबंध है वो है कुचिपुड़ी से, Kuchipudi. Okay, S C S T के आरक्षण को कितने वर्ष के लिए बढ़ाया गया है? एस सी एस टी के आरक्षण को 10 वर्ष के लिए और बढ़ा दिया गया है। अभी आपने देखा होगा 101वां अमेंडमेंट, 101वां जो अमेंडमेंट आया था उसमें आपने देखा होगा इकोनॉमिक वीकर सेक्शन, आर्थिक पिछड़ा वर्ग को 10% और क्या दे दिया गया है, यहाँ पे आरक्षण दे दिया गया है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार सबसे पहले यहाँ पे किसको दिया गया था? तो ये दिया गया था विश्वनाथन आनंद को, जो कि चेस प्लेयर हैं, और 1991 के आसपास इनको ये दिया गया था। विश्वनाथ आनंद किस खेल संबंधित है? देखिए प्रश्न आ रखा है तो हम इसे बोलते हैं चेस। उपाधियों का अंत किस अनुच्छेद में मिलता है? यानी कि एबॉलिशन ऑफ टाइटल आपको किस अनुच्छेद में देखने को मिलेगा? तो एबॉलिशन ऑफ टाइटल आपको यहाँ पे देखने को मिलता है किस पे? ये आप देखोगे आर्टिकल 18। ओके, 17 कौन सा है? 17 है अनटचेबिलिटी, यानी कि अस्पृश्यता का अंत। 19 क्या होगा फिर आपका? 19 हो गया यहाँ पे आपका right to equality, right to freedom, sorry स्वतंत्रता का अधिकार। राष्ट्रपति के निर्वाचन की पद्धति किस देश से ली गई है? तो भारत में राष्ट्रपति जो निर्वाचित होता है वो निर्वाचित होता है निर्वाचित सदस्य जो कि होते हैं लोकसभा और राज्यसभा के, और निर्वाचित सदस्य राज्य की विधानसभाओं से। तो ये पद्धति हमने कहाँ से ली है? तो ये भी हमने आयरलैंड से ली है। आयरलैंड से हमने और क्या क्या लिया है? एक लिया है डीपीएसपी, जिसे हम बोलते हैं directive principle of state policy, यानी कि जिसे हम बोलते हैं राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ पर है? तो ये है अंडमान एंड निकोबार में, उसकी राजधानी में पोर्ट ब्लेयर में, क्योंकि यहाँ पे आपको पता है वीर सावरकर एकमात्र जो हमारी काला पानी की जेल है, जिसे हम बोलते हैं सेल्यूलर जेल, काला पानी की जो जेल है वहां से अभी तक कोई नहीं भाग पाया, केवल यही भाग पाए थे। इस वजह से यहाँ पे जो हवाई अड्डा है इसका नाम रखा था वीर सावरकर। तो ये थे हमारे कुछ प्रश्न। आपको और कोई प्रश्न मिले हैं तो आप मुझे जरूर कमेंट में लिखिएगा। ऐसी डेली आप लोगों के लिए मैं प्रश्न लाता रहूंगा। Thank you.